नमस्कार, NEWS@9 प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं अमृत उपाध्याय। आइए जल्दी से देखते हैं आज की हेडलाइंस क्या हैं। स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारत की बड़ी छलांग, MMR में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का लक्ष्य हासिल, सतत विकास लक्ष्य में कुछ राज्यों को मिली सफलता। खबरों में आया महाराष्ट्र कर्नाटका विवाद, राज्य पुनर्गठन अधिनियम को चुनौती, संवैधानिक प्रावधानों पर दोनों राज्य आमने सामने। और वायु प्रदूषण पर आयोजित होगी कॉन्फ्रेंस, पंचमाभूत की संकल्पना बनेगी आधार, साल 2019 में एनसीएपी लाई थी केंद्र सरकार। खबरों की शुरुआत करें उससे पहले एक बार फिर बता दूं मैं आपको कि अगर आप इस बुलेटिन को पीडीएफ फॉर्मेट में पढ़ना चाहते हैं तो amrit upadhyay 007 Telegram channel पर जाइए, जहां इसकी पीडीएफ रोजाना मिलती है। आइए खबर शुरू करें। स्वास्थ्य के क्षेत्र में भारत ने एक नया मुकाम हासिल किया है। भारत की MMR यानी मातृत्व मृत्यु अनुपात में बड़ी कमी दर्ज की गई है। इसी के साथ भारत ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति में तय किए गए लक्ष्य को हासिल कर लिया है। इसके अलावा भारत के आठ राज्यों ने सतत विकास लक्ष्यों में तय किए MMR के टारगेट को भी हासिल कर लिया है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने MMR पर एक स्पेशल बुलेटिन जारी किया था। 2018-20 में भारत की MMR सत्तानवे है, जो कि साल 2014 से 16 में 130 थी। सबसे ज्यादा MMR असम में दर्ज की गई है। मातृत्व मृत्यु किसी भी क्षेत्र की महिलाओं के प्रजनन स्वास्थ्य का मापक होती है। WHO के अनुसार मातृत्व मृत्यु का मतलब किसी गर्भवती महिला की मौत या प्रसव के 42 दिनों के अंदर या गर्भधारण से जुड़े किसी कारण की वजह से या उसके प्रबंधन की वजह से होने वाली मौत है। एक लाख जीवित जन्म पर होने वाली मातृ मृत्यु की संख्या MMR कहलाती है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति में प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर MMR को 100 से कम रखने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं सतत विकास लक्ष्य 3.1 के तहत प्रति एक लाख जीवित जन्म पर MMR को 70 से कम रखने का लक्ष्य रखा गया है। वस्त्र मंत्रालय ने शिल्प गुरु और national awards to the master craft persons प्रदान किए। ये अवार्ड उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा दिए गए हैं। अवार्ड साल 2017, 2018 और 2019 के लिए प्रदान किए गए हैं। कोविड के चलते पिछले कई सालों से पुरस्कारों के लिए एक साथ समारोह आयोजित किया गया है। National awards to the master craft person साल 1965 से तो शिल्प गुरु अवार्ड को साल 2001 में लॉन्च किया गया था। हस्तकला के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये सबसे बड़ा अवार्ड है। हस्तकला क्षेत्र देश की अर्थव्यवस्था में अहमियत रखता है, साथ ही रोजगार सृजन और विदेशी मुद्रा लाने में भी इसकी बड़ी भूमिका है। मध्य प्रदेश के मोहम्मद यूसुफ खत्री को Bagh Print हस्तशिल्प विरासत के संरक्षण के लिए साल 2017 का शिल्प गुरु पुरस्कार प्रदान किया गया।
मोहम्मद यूसुफ खत्री ने Bagh Print की पहचान बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है। Bagh Print मध्य प्रदेश के जिले धार में स्थित एक कस्बे बाघ के नाम पर है। इस प्रिंट में ऑर्गेनिक कलर्स का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इस प्रिंट से तैयार किए गए कपड़े स्किन के लिए फायदेमंद होते हैं। इन कपड़ों को तैयार करने का पिचानवे परसेंट काम गैर मशीनी होता है। मध्य प्रदेश के Bagh Print को हस्तशिल्प की श्रेणी में जीआई टैग भी दिया गया है। इस खबर की अहमियत को समझने के लिए साल 2015 में UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए सवाल पर गौर करिए। कलमकारी चित्रकला निर्दिष्ट करती है दक्षिण भारत में सूती वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी को, पूर्वोत्तर भारत में बांस के हस्तशिल्प पर हाथ से किया गया चित्रांकन, भारत के पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में ऊनी वस्त्र पर ठप्पे या फिर ब्लॉक से की गई चित्रकारी, या फिर उत्तर पश्चिमी भारत में सजावटी रेशमी वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी दक्षिण भारत में सूती वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी। दो से चार दिसंबर के बीच भुवनेश्वर में एक कॉन्फ्रेंस आयोजित की जा रही है, जिसे वायु द वाइटल लाइफ कोर्स नाम दिया गया है। इसमें वायु की गुणवत्ता से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की जाएगी। इसके अलावा जलवायु परिवर्तन और वायु प्रदूषण पर प्राचीन ग्रंथों के रेफरेंस के साथ वार्ता की जाएगी। गौरतलब है कि वैदिक संकल्पना पंचमहाभूत के मुताबिक प्रकृति में हर चीज पांच तत्वों से मिलकर बनी है। इन पांच तत्वों में पृथ्वी, आकाश, अग्नि, वायु और जल शामिल हैं। अगर इनमें से किसी भी तत्व का बैलेंस कम या ज्यादा होता है तो इससे मानव सभ्यता को नुकसान पहुंचता है। इसलिए अच्छे स्वास्थ्य और सतत जीवन के लिए साफ हवा जरूरी है। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद एनसीएपी के तहत निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करना है। आपको बता दें कि 2019 की शुरुआत में केंद्र सरकार ने नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम यानी एनसीएपी को लॉन्च किया था। इसके तहत बढ़ते वायु प्रदूषण को कम करने के लिए एक समयबद्ध राष्ट्रीय रणनीति की बात कही गई है। एनसीएपी एक मध्यावधि पंचवर्षीय कार्य योजना है, जिसके तहत 2024 तक पार्टिकुलेट मैटर्स ढाई और 10 की सांद्रता को 20 से 30 फीसदी तक कम करने का लक्ष्य है। महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच सीमा विवाद खबरों में है। दरअसल महाराष्ट्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कर्नाटक के गांवों को महाराष्ट्र में शामिल करने से संबंधित याचिका दायर की है। इसमें राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के प्रावधानों को चुनौती दी गई है। इस पर कर्नाटक ने संविधान के अनुच्छेद तीन का हवाला दिया है, जिसके मुताबिक राज्यों के सीमा संबंधी विवाद में सुप्रीम कोर्ट के पास शक्तियां नहीं हैं, बल्कि संसद को इस मामले में शक्तियां हासिल हैं। इसके जवाब में महाराष्ट्र ने अनुच्छेद 131 का सहारा लिया है, जिसमें केंद्र और राज्यों के बीच विवाद के मसले पर सुप्रीम कोर्ट को शक्तियां हासिल हैं। गौरतलब है कि राज्य पुनर्गठन आयोग अधिनियम 1956 फजल अली कमीशन की रिपोर्ट पर आधारित था। इससे महाराष्ट्र और कर्नाटक राज्यों का गठन हुआ था, लेकिन ये सीमा विवाद इस अधिनियम के संसद से पारित होने के बाद से ही चला आ रहा है। इस विवाद को सुलझाने के मकसद से केंद्र सरकार ने साल 1966 में मेहरचंद महाजन कमीशन का गठन किया था। इस रिपोर्ट को संसद में पेश किया गया था, लेकिन लागू नहीं किया गया। दोनों राज्यों के बीच विवाद जस का तस बना हुआ है।
आइए देखते हैं आज के बुलेटिन पर आधारित क्या सवाल बन सकते हैं। पहला सवाल है, खबरों में रहा मेहरचंद महाजन कमीशन किन दो राज्यों के बीच सीमा विवाद को सुलझाने के लिए गठित किया गया था? कर्नाटक तमिलनाडु, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र कर्नाटक या फिर त्रिपुरा मिजोरम। अगला सवाल है, Bagh Print निर्दिष्ट करता है मध्य प्रदेश की हस्तशिल्प कला को, पूर्वोत्तर भारत में बांस के हस्तशिल्प पर हाथ से किया गया चित्रांकन, भारत के पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में ऊनी वस्त्र पर ठप्पे से की गई चित्रकारी या फिर उत्तर पश्चिमी भारत में सजावटी रेशमी वस्त्र पर हाथ से की गई चित्रकारी। पिछले बुलेटिन में मैंने आपसे पूछा था ब्लू बगिंग तकनीक क्या है? ब्लू कार्बन इनिशिएटिव का एक प्रकार, ब्लूटूथ डिवाइस में एक हैकिंग थ्रेट, जलवायु परिवर्तन की एक पहल या फिर मौसम विज्ञान से संबंधित एक संकल्पना। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी यानी ब्लूटूथ डिवाइस में एक हैकिंग थ्रेट। अगला सवाल मैंने पूछा था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में समलैंगिक विवाह को विधिक तौर पर मान्यता दी गई है। नवतेज जौहर मामला समलैंगिकता से संबंधित है। नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो, न तो एक और नहीं दो। सही जवाब है विकल्प बी यानी केवल दो कथन सही है। तो आज के बुलेटिन में इतना ही रखते हैं। कल रात नौ बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। आज पूछे गए सवालों का जवाब भी जरूर कमेंट बॉक्स में दें। आपके जवाब लगातार हमें मिल रहे हैं। और अपनी पढ़ाई को ठीक तरीके से आगे भी जारी रखिए। अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.